ब्रह्माजी के दुर्गा कवच में वर्णित नौ दुर्गा नौ विशिष्ट आउशधियों में विराजमान हैं। ये नौ दुर्गा वास्तों में दिव्य गुणों वाली नौ आउशधियां हैं। ये वशधियां प्राणियों के समस्त रोगों को हरने वाली और रोगों से बचाय रखने के लिए कवच का काम करने वाली हैं। ये समस्त प्राणियों की पांचु ग्यानेंद्रियों और पांचु करमेंद्रियों पर प्रभावशाली हैं। नवदुर्गा को लेकर धार्मिक और आध्धात्मिक महात्य तो है ही, साथ ही स्वास्ति की लिहाद से भी नौरात्र का महात्य पूर्ण स्थान है, विशेश महात्य तो है। नवदुर्गा के नव रूपों को आउशदियों के प्रतीक के तोर पर भी जाना जाता है। आउवेद की भाषा में, मनुश्य की प्रतेक बीमारी को ठीक करने के साथ ही रक्त का संचालन, उचित और साफ करने का काम करती है। आईवेद में इन आउशदियों को समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली कहा जाता है। जिस सम्मंधित बीमारी से व्यक्ति पीडित हो उसे इन नो दुर्गा में उन्ही देवियों की विशेश पूजा करनी चाहिए। संपूर्ण विश्व ही देवियों के स्वरूप हैं। आउशदियों से लेकर प्रिकति के भी देवियों के स्वरूप माने जा सकते हैं। जिन लोगों को जो बीमारियां हैं वो उसी हिसाब से पूजा अनुस्ठान करेंगे तो सम्मंधित रोगों में भी नौरात्र शुब फल देने वाले साबित होंगे। देवी के इन स्वरूपों को हम स्वास्त की संजीवनी देने वाला मान सकते हैं। चतुर्थ कूश मांडा यानि पेठा नवदुर्गा का चौधा स्वरूप कूश मांडा है इस आउशदी से पेठा मिठाई बनती है। इसलिए इस रूप को पेठा कहते हैं। इसे कुमडा भी कहते हैं जो पुश्टिकारक, वीर वर्धक और रक्त के विकार को ठीक कर पेठ को साफ करने में सहायक है। मानसिक रूप से कमजोर व्यक्ति के लिए ये अमरिद के समान है। पेठा का उपयोग करना चाहिए। और साथी साथ माता कुशमानडा देवी की आराधना करने चाहिए। अगली कड़ी में हम बात करेंगे देवी मा के पाँछमे स्वरूब इसकंद माता के बारे में और बताएंगे इसकंद माता के और शदी अगुन यदि आपने हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरोध है कि सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें धन्यवाद, देवी मा के किरपया पर सदयो भनी रहे, जै मादूर के